Hello everyone, welcome to Chirag's PostgreSQL DBA tutorial. In this video we are going to learn uh, how to configure streaming replication on Postgres 17 in Ubuntu 24.04 LTS. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Streaming Replication कैसे करेंगे हम लोग PostgreSQL database 17 के साथ Ubuntu OS में। सो, हम लोग इसमें डिटेल इंस्ट्रक्शन देखेंगे कि हम लोग Streaming Replication कैसे करेंगे दो Postgres server को, PostgreSQL 17 database server को Ubuntu 24.0 LTS में। तो इसमें हमारा एक डे, एक डेटाबेस जो होगा उसको हम लोग प्राइमरी मान के चलेंगे और जो सेकंड डेटाबेस होगा उसको सेकेंडरी, जिसको रिप्लिका बोलते हैं, स्टैंड बाय डेटाबेस मान के चलेंगे। एंड हम लोग यहाँ पर पासवर्ड यूज करेंगे admin at the rate one two three. So primary जो सर्वर है मेरा, जिसको हम master बोल रहे हैं, उसका IP है one ninety two one sixty eight two two four dot one thirty four. And then second server है जो रिप्लिका है उसका IP है one ninety two one sixty eight two two four dot one thirty five. ये जो डॉक्यूमेंटेशन है ये तो आपको Chirags.in में आपको मिल जाएगा। सो, हम लोग स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। सो प्री रिक्वेसाइट्स है जिसमें हम लोग दो हम लोग को Ubuntu server चाहिए, LTS server, and एक काम करेगा हमारा प्राइमरी सर्वर के एंड सेकंड हमारा काम करेगा stand by server. So Postgres 17 install होना चाहिए बोथ द server में। अगर इंस्टॉल नहीं है तो नीचे प्रोसेस हम लिखे हुए हैं उसके थ्रू हम लोग इंस्टॉल कर लेंगे। नेटवर्क कनेक्टिविटी होना चाहिए बोथ द server. सो मैंने दो सर्वर बनाया है, एक एक दोनों मेरा एक 134 है, यहाँ पर IP आप देख सकते हैं one eighty two one sixty eight one thirty four and second server है 135, सो two two four dot one thirty five. हम लोग एक्सेस कर लेते हैं दोनों सर्वर को। सो SSH से हम लोग एक्सेस कर लेंगे, SSH बड़ा कर लेते हैं। D P T, D P T user मैंने यूज जब क्रिएट किए थे हम डेटा सर्वर तब हम लोग डाले थे। सो one ninety two dot one sixty eight dot two two four dot two two four dot one thirty four. So ये एक सर्वर होगा एंड वन थर्टी फाइव एक सर्वर होगा। so, इसको लॉगिन कर लेते हैं। ओके, SSH की एरर दे रहा है। और एक सर्वर हम लोग ले लेते हैं 135।
ठीक है, तो ये हमारा जो पहला server है ये है 134, जिसको हम लोग master मान के चल रहे हैं। रीनेम कर देते हैं master 134। टैब का कलर भी हम लोग चेंज कर देते हैं, चलिए रेड दे देते हैं। दूसरा टैब है, इसका भी रीनेम करते हैं, रिप्लिका 135 IP है। देन इसका हम लोग कलर कर देते हैं blue. Okay, so red and blue. Red जो है ये मेरा master server है एंड रिप्लिका server 135 जो है ये मेरा ब्लू server है। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा टेबल ऑफ कंटेंट दिया हुआ है जिसमें हम लोग क्या क्या करेंगे, हम लोग इंस्टॉल करेंगे Postgres server PostgreSQL 17 both the server, configure primary server master का कॉन्फ़िगर करेंगे, रिप्लिका का कॉन्फ़िगर करेंगे। देन स्टार्ट करके हम लोग देखेंगे कि हमारा Streaming Replication चल रहा है कि नहीं, वेरीफाई कर लेंगे। देन फेल ओवर का टेस्ट कर लेंगे, ये ऑप्शनल है। सो install Postgres 17 on both the server. So perform the following step. So primary and secondary server दोनों में करना है तो दोनों का काम दोनों में एक साथ कर लेते हैं, अपडेट कर लेते हैं एंड अपग्रेड कर लेते हैं दोनों को साथ में। तो पहले master में, देन रिप्लिका में भी रन कर लेते हैं। इसके बाद क्या है, add PostgreSQL repository. So हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, curl and C S certificate को इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल होने देते हैं इसको। तो दोनों में हमको पोस्टग्रेस चाहिए, इंस्टॉल कर लेते हैं। सो इंस्टॉल हो गया। अब क्या करना है, हमें कीज हमको जनरेट करना है, तो की जनरेट कर लेते हैं। हो गया। देन हम रिपोजिटरी में सॉरी सोर्स लिस्ट में रिपोजिटरी का यूआरएल को ऐड कर लेते हैं। Next install the PostgreSQL, तो अपडेट कर लेते हैं। जो भी हमारा पैकेज अभी हम लोग डाले वो हमारा अपडेट हो जाएगा। सो ये अपडेट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे PostgreSQL को।
तो यहाँ पर हम लोगों का <laughs> PostgreSQL है। So install PostgreSQL Postgres client, so दोनों को हम लोग इंस्टॉल करेंगे। दोनों सर्वर में हमको चाहिए पोस्टग्रेस। सो यहाँ पर sudo apt hyphen y and install Postgres and Postgres client, दोनों को दोनों सर्वर में हमें इंस्टॉल करने का जरूरत है। दोनों सर्वर में हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, वेरीफाई द इंस्टॉलेशन। तो मीनवाइल जब इंस्टॉल कर रहे हैं हम लोग आगे का डॉक्यूमेंटेशन को देख लेते हैं। तो वेरीफाई द इंस्टॉलेशन, तो यहाँ पर हम लोग पी एस सीक्वल का वर्जन जो है उसको हम लोग टेस्ट कर सकते हैं। Then you should see the output similar, तो मतलब इसका जो आउटपुट आएगा वो पोस्टग्रेस जो आएगा पी एस सीक्वल और पोस्टग्रेस यहाँ सेवनटीन पॉइंट समथिंग आएगा। तो सेवनटीन अभी चल रहा है तो सेवनटीन पॉइंट जीरो आएगा। सो, उसके बाद स्टेप टू में क्या है, configure the primary server master, perform the following step on the primary server. So ये मेरा प्राइमरी सर्वर है, इसमें हम इंस्टॉल करेंगे, मतलब कॉन्फ़िगर करेंगे। तो क्रिएट द रिप्लिका यूजर, इसको इंस्टॉल होने देते हैं। 87% Postgres client, setting up the Postgres client. Okay, so हम लोग यहाँ तक कर लिए। अब हम लोग क्या करेंगे, पी एस सीक्वल का वर्जन को हम लोग चेक कर लेंगे। तो ये जो डॉक्यूमेंटेशन है ये आपको मिल जाएगा, ये यूआरएल हम प्रोवाइड कर देंगे इसका डिस्क्रिप्शन में, यूट्यूब का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। ये डॉक्यूमेंटेशन वर्किंग डॉक्यूमेंटेशन है। सो पी एस सीक्वल वर्जन दे, देखिए आप 17.0। सो पोस्टग्रेस मेरा चल रहा है 17.0। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, configure the primary server master. So master का आईपी क्या है, 134। 134 में हम लोग क्या करेंगे, पोस्टग्रेस यूजर में चलते हैं, पोस्टग्रेस यूजर पी सीक्वल। अब क्या करना है हमें, क्रिएट द यूजर। तो रिप्लिकेटर एक यूजर हम लोग क्रिएट कर लेंगे जिसको हम लोग Replication करने में यूज करेंगे। देन एग्जिट कर लेते हैं। एग्जिट करने के बाद हम लोग एडिट द PostgreSQL, जो PostgreSQL का कॉन्फ़िगरेशन फाइल है उसको हम लोग चेंज कर लेते हैं। सो, यहाँ ध्यान देने वाला बात है कि हम लोग PostgreSQL का कॉन्फ़िगरेशन फाइल चेंज कर रहे हैं, तो ये केयरफुल करना है क्योंकि अगर कोई एरर होगा, ये मेन कॉन्फ़िगरेशन फाइल होता है। तो लिसनिंग एड्रेस यहाँ पर हम लोग अलाउ ऑल करेंगे अभी के लिए। आपको जब डेडिकेटेड करना है तो आप डेडिकेटेड यहाँ पर आईपी दे सकते हैं। देन हम लोग सर्च करेंगे max WAL, max Max WAL sender, max WAL sender हम लोग 10 रहने देते हैं। देन, uh, हम लोग क्या करेंगे, कीप साइज, कीप साइज में आप वाल का कितना साइज आप रखना चाहते हैं, हम कहते हैं five one two M B, M B. Okay, so हम लोगों ने सेंडर दिया, वाल लेवल, वाल लेवल को सेट कर लेते हैं replica, WAL level replica, then WAL size हम लोग दे दिए, मैक्स Replication स्लॉट कितना स्लॉट वो, सो 10 दे देते हैं। Then stand hot standby को ऑन कर देते हैं। सो ये हम लोग का कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब हमें क्या करना है, होस्ट बेस्ड ऑथेंटिकेशन में चलना है, P G dot underscore H B A file में, एंड इस फाइल में हम सबसे लास्ट में जाके हम लोग ऐड कर लेंगे, हम लोग Replication यूजर जो हम लोग बनाए थे रिप्लिकेटर, उसको हम लोग अलाउ करेंगे I P one thirty five से, मतलब सेकेंडरी सर्वर से हम लोग अलाउ करेंगे 135 से कि वो एक्सेस कर पाए। अब हम लोग रिस्टार्ट कर देंगे सर्विस को। सो master का हम लोग का कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब configure the standby server, so secondary server को अब हम लोग कॉन्फ़िगर करेंगे 135 को। तो ऑलरेडी इंस्टॉल PostgreSQL, तो ऑलरेडी इंस्टॉल PostgreSQL, हम लोग पोस्टग्रेस का वर्जन को चेक कर लेते हैं या इंस्टॉल है। ओके, देन हम क्या करना है, सबसे पहले स्टॉप करेंगे, कहाँ गया ये है। सो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, पोस्टग्रेस इंस्टॉल है तो उसको स्टॉप करेंगे। स्टॉप करने के बाद हम लोग का जो मेन फाइल है, डेटा फाइल है, उसको हम लोग रीनेम कर देंगे एंड उसको रिमूव कर देंगे। तो पहले रीनेम, रीनेम कर दिए, देन इसको रिमूव कर दिए। सो मेरा फोल्डर जो है एम्प्टी हो गया। नाउ हम क्या करेंगे, पोस्टग्रेस यूजर में चलेंगे और हम लोग बेस बैकअप लेंगे। तो फिजिकल बेस बैकअप लेंगे, P H base backup and slot 1 नाम से रन करते हैं। हमें पासवर्ड मांगेगा, password admin at the rate one two three हम लोग सेट किए थे। तो बेस बैकअप स्टार्ट हो गया and base backup completed. So यहाँ आप देख सकते हैं बेस बैकअप कंप्लीट हो गया। सो माइनस एच होस्ट नेम के लिए होता है, डी डायरेक्टरी के लिए होता है, यू, यू यूजर के लिए होता है, जो हम लोग यहाँ पर यूज कर रहे हैं। So when you promote the password enter admin at the rate one two three हम लोगों ने डाल दिया। नोटिस दैट standby जो सिग्नल इज क्रिएटेड। तो यहाँ पर इसको लिस्ट करके देख लेते हैं।
तो यहाँ हम लोग देखेंगे स्टैंड बाय जो सिग्नल क्रिएट हो गया। अगर क्रिएट नहीं होता है देन हम लोग मैनुअली क्रिएट कर सकते हैं इस इस लाइन से। Now set the permission. So हम लोग परमिशन सेट करते हैं तो हम लोग सबसे पहले ओनरशिप देते हैं। ओनरशिप हमें देना है रूट यूजर पर लेगा, तो हम इसको क्या करते हैं, सब इसको एग्जिट कर देते हैं। रूट यूजर आ रहा है हमारा। अब हम लोग इसको परमिशन सेट करते हैं। ओनरशिप दिए, ओनरशिप पोस्टग्रेस का, एंड देन परमिशन सेवन डबल जीरो का परमिशन मैंने इसको दे दिया। परमिशन देने के बाद हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के बाद हम स्टेटस चेक कर लेते हैं दोनों सर्वर का। सेकेंडरी सर्वर मेरा रन कर रहा है, प्राइमरी सर्वर भी मेरा रन कर रहा है। अब हम टेस्ट करेंगे verify the streaming replication. So हम लोग वेरीफाई करेंगे replication status on master server. So master server में हम लोग रन करके देखते हैं कि हमारा रिप्लिकेट हो रहा है कि नहीं। सो इंटर करेंगे तो यहाँ हमको हमारा Replication का डिटेल हमको मिलेगा। यूजर नेम क्या है, रिप्लिकेटर है, कौन सा एप्लीकेशन नेम है, ये नेम है, देन क्लाइंट एड्रेस क्या है, 135 है, टाइप क्या है, स्ट्रीमिंग है। सो, इस तरह से हम लोग इसको कर लेते हैं। यू शुड एंट्री द, हम लोग इसी तरह का आउटपुट मिल रहा है हमें। ना हम लोग क्या करेंगे, if you want to enable the synchronous, तो अगर सिंक्रोनियस अगर हम करना चाहते हैं तो हम पहले एसक्यूएल ये में चलते हैं, फ्रंट में। यहाँ पे जाने के बाद हम इसको चेक कर लेते हैं कि क्या मेरा सिंक्रोनियस है, सिंक्रोनियस है। तो ये देखते हैं हम लोग कहाँ सिंक्रोनियस है। सो, इसको हम लोग सिंक्रोनियस में चेंज करेंगे, तो इस कमांड को हम लोग यहाँ रन करेंगे। नाउ हम एग्जिट करते हैं एंड रिलोड करते हैं। सो रिस्टार्ट कर लेते हैं। रिस्टार्ट करने के बाद फिर से लॉगिन करते हैं, हम फिर से वही क्वेरी चला के हम लोग देखते हैं तो ये हमारा चेंज हो गया, एसिंक्रोनियस था सिंक्रोनियस हो गया। सो ये हमारा, अब हम लोग Replication सर्वर में हम लोग रन करके देखते हैं कि हमारा पीजी स्टेटस रिकवरी क्या बताता है। तो इसका आउटपुट होना चाहिए T means true. So T T means true. So T output T indicates the server in recovery mode. And इसका रिसीवर का हम लोग डिटेल देख लेते हैं कि WAL रिसीवर जो Write Ahead Log होता है वो रिसीवर का हम लोग डिटेल देख लेते हैं यहाँ पे।
कनेक्शन इन्फो, ओके नीचे है। सो Streaming Replication एंड यहाँ पर हम लोग यूजर देते हैं रिप्लिकेटर एंड यहाँ पर हम लोग देखते हैं होस्ट नेम क्या 134 है एंड एसएसएल, ये सब बाकी अदर डिटेल्स जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो अब test the data replication, so हम लोग टेस्ट डेटा Replication हम लोग टेस्ट कर लेते हैं। हम लोग एक सबसे पहले दोनों साइड हम लोग देख लेते हैं कि डेटाबेस हमारा कितना है, यहाँ थ्री रोज है। देन यहाँ भी हम लोग चेक कर लेते हैं। सो बोथ द साइड हमारा थ्री रोज है। अब क्या करते हैं, क्रिएट डेटाबेस, डेटाबेस हम लोग क्रिएट कर लेते हैं। So connect test DB, so test DB हम लोग कनेक्ट कर लिए। इधर भी हम लोग लिस्ट करके देख लेते हैं। सो हमारा टेस्ट डीबी भी क्रिएट हो गया है। इधर भी हम लोग इस साइड भी हम लोग कनेक्ट करके देख लेते हैं टेस्ट डीबी। नाउ हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हम लोग इसको रिलेशंस देख लेते हैं, टेबल्स देख लेते हैं। तो हमारे पास कोई टेबल्स नहीं है। इधर भी हम लोग करके देखते हैं कोई टेबल्स नहीं है। तो हम लोग एक टेबल क्रिएट करके देखते हैं। सो टेबल हम लोग master में क्रिएट कर रहे हैं, देन ऑटोमेटिक ये उस उस टेबल को देखेंगे हम लोग रिप्लिका में ऑटोमेटिक रिप्लिकेट हो जा रहा है। सो, यहाँ पर हम लोग एक रो इंसर्ट करके देखते हैं। इधर हम लोग सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम, सो हमारा जो डेटा उधर इंसर्ट किए वो डेटा हमारा फर्स्ट रो करके इधर आ रहा है। Okay, so once the standby server verify the data is replicated, तो हम लोगों ने टेस्ट कर लिया Replication ये जो वर्किंग कर रहा है हमारा। अब हमें क्या करना है कि Replication में एक चीज़ है कि ये जो सेकेंडरी डेटाबेस होता है जो 134 है ये रीड ओनली होता है। अगर हमें यहाँ हम डेटा इंसर्ट करने का ट्राई भी करें तो ये डेटा हमें इंसर्ट करने नहीं देगा। जस्ट लाइक हम इंसर्ट करने का कोशिश करते हैं इस, इसी डेटा को, तो ये हमें can not execute insert in the read only transaction, means that हमारा जो सेकेंडरी डेटाबेस है वो रीड ओनली मोड में है। तो हम क्या करेंगे, promote standby server to primary. So ये हमारा क्या है, टेस्टिंग फेल ओवर का ऑप्शनल, हम लोग डायरेक्टली इसको स्टॉप करके हम लोग इसको टेस्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पर क्या करें, हम प्रमोट करेंगे। तो पोस्टग्रेस यूजर में चल के हम लोग इस कमांड को चलाते हैं या तो अल्टरनेट हम इस तरह का कमांड चलाते हैं। तो सो हम प्रमोट करते हैं, चलिए P G C T L cluster 17 main promote. So जैसे इसको प्रमोट करते हैं ये हमारा मेन डेटाबेस बन गया। नाउ हम क्या करते हैं, चलिए हम रिकवरी मोड चेक कर लेते हैं। सो पी सिक्वल पी सिक्वल देन हम उस कमांड को रन करके देखते हैं तो यहाँ फॉल्स आएगा। अब हम यहाँ चाहे तो डेटा इंसर्ट कर सकते हैं। जो डेटा हमारा इंसर्ट नहीं हो रहा था यहाँ से, ये जो डेटा हम लोग इंसर्ट कर रहे थे फर्स्ट रो को टू टाइम, वो डेटा यहाँ हमारा इंसर्ट हो जाएगा। तो जैसे इंटर करेंगे इंसर्ट इनटू ओके ओके, हम हमें टेबल सेलेक्ट करना पड़ेगा। सो टेबल था हमारा test D B select test D B, then हम इसको इंटर कर, okay key is already exist, key बदलते हैं, चलिए टू एंड डी फर्स्ट। अब इसको हम लोग क्वेरी रन करके देख लेते हैं। सो हमारा ये first row and D first row means that हमारा सेकेंडरी सर्वर जो है वो मेरा मेन सर्वर बन गया एंड इस ये हमारा अब कनेक्टेड नहीं है एक दूसरे से। अब हम चाहें तो इसको हम लोग सेकेंडरी बना सकते हैं। सो अदर वीडियोज में हम देखेंगे कि कैसे हम प्राइमरी को, सेकेंडरी को, स्टैंड बाई को, रिप्लिका जो है उसको हम लोग master बनाएंगे और master को स्लेव कैसे बनाएंगे, तो वो हम लोग देखेंगे। सो यहाँ हम लोग सक्सेसफुली Streaming Replication कर लिए एंड हम लोग फेल ओवर टेस्ट कर लिए मैनुअली। सो अगर आपको कोई कोई इशू है, कोई डाउट्स है, एनी क्वेरी है तो यूट्यूब वीडियो कमेंट सेक्शन में आप डाल सकते हैं, उसको कमेंट लिख सकते हैं। Then follow the process shown in the video. Please subscribe and like for the more videos. Don't forget to follow, like, share and comment. Thank you for watching.